नंबर दस देखो, कह रहा है दो अंकों की एक संख्या अपने अंकों के गुणनफल के दो गुने से आठ कम है। यदि इकाई के अंक से दहाई का अंक एक अधिक हो तो वह कौन सी संख्या है? तो यहाँ मान लेते हैं, माना इकाई की संख्या, इकाई की संख्या बराबर x, दहाई की संख्या, दहाई की संख्या क्या हो जाएगी? तो आपके क्वेश्चन में कह रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि इकाई के अंक से दहाई का अंक एक अधिक हो, इकाई के अंक दहाई के अंक से एक अधिक हो, सॉरी इकाई के अंक से दहाई का अंक एक अधिक हो, यानी दहाई वाला एक अधिक है इकाई वाले से, तो यह एक्स है तो यह एक्स प्लस वन हो जाएगा। अब देखो तो यहाँ लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं कि दो अंकों की, दो अंकों की संख्या, दो अंकों की संख्या, तो आप लोग दो अंकों की संख्या के लिए क्या जानते हो? तो 10 गुना में दहाई और प्लस में इकाई, 10 गुना दहाई और प्लस में इकाई। अब लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से क्या कह रहा है कि दो अंकों की एक संख्या, तो दो अंकों की संख्या यही ना है, 10 गुना x plus one plus x, दो अंकों की संख्या यही है। दो अंकों की संख्या अपने अंकों के गुणनफल के, अपने अंकों के गुणनफल के, अंकों के गुणनफल यानी इकाई और दहाई के गुणनफल के दो गुने से, दो गुने से आठ कम है, यह आठ कम है, इसके दो गुने से यह आठ कम है, तो यह आठ कम है, तो यहाँ आठ घटा देते हैं, तो अब बराबर हो गया ना। चलिए अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करना होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा दस एक्स और प्लस में दस एकम दस और प्लस में एक्स बराबर, यहाँ देखो दो एक्स स्क्वायर प्लस का दो एक्स माइनस का आठ, ठीक है। चलिए अब एक काम करते हैं, सबको एक तरफ करते हैं, तो उन सबको भी इधर लेके चले आओ, तो यहाँ लिख देंगे ग्यारह एक्स प्लस का दस माइनस का दो एक्स स्क्वायर माइनस का दो एक्स प्लस का आठ बराबर में जीरो, ये ना हो जाएगा। चलिए तो यहाँ माइनस का दो एक्स स्क्वायर और यहाँ देखो इसमें से इसको घटा सकते हैं ना, तो प्लस का नौ एक्स और ये दस और आठ अठारह बराबर में जीरो हो जाएगा ना यहाँ से। चलिए अब यहाँ से अगर हम लोग देखिए ऐसे भी गुणनखंड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इसमें गुना करो तो माइनस का थर्टी सिक्स एक्स स्क्वायर आएगा ना। चलिए तो माइनस का दो एक्स स्क्वायर ऐसे ही रहने तो कोई दिक्कत नहीं, इसका गुणनखंड करते तो यहाँ प्लस का बारह एक्स और माइनस का तीन एक्स और प्लस का अठारह बराबर में जीरो। देखो घटेगा तो नौ और बारह तीन माइनस छत्तीस एक्स स्क्वायर आ जाएगा कि नहीं, यहाँ कॉमन करो माइनस का दो एक्स, ठीक है, तो यहाँ बच जाएगा आपका एक्स, साइन बदलेगा और यहाँ पे कितना बचेगा तो यहाँ बचेगा छः। इन दोनों में माइनस का तीन कॉमन होगा, एक्स माइनस छः, दोनों ब्रैकेट में एक जैसा आ गया ना तो x minus छः को बाहर निकाल लो। यहाँ बच जाएगा माइनस का दो एक्स माइनस का तीन बराबर ज़ीरो। चलिए अलग अलग यहाँ से करते हैं। तो x minus छः बराबर ज़ीरो और माइनस दो एक्स माइनस तीन बराबर ज़ीरो। तो x बराबर यहाँ से छः और माइनस दो एक्स बराबर यहाँ से माइनस का तीन था तो इधर आके प्लस का हो जाएगा यह भाग में माइनस का तीन बट्टा दो आ गया। तो चूँकि चूँकि इकाई इकाई का अंक अंक एक धनात्मक पूर्णांक होगा, धनात्मक पूर्णांक आएगा तो ये तो बटा में है, धनात्मक पूर्णांक तो है नहीं, ऊपर से माइनस में भी है, इसलिए x का मान जो होगा छह लेंगे, x का मान छह लेंगे। तो हमें क्या निकालनी है, दो अंकों की संख्या ना, दो अंकों की संख्या, दो अंकों की संख्या। तो क्या था दो अंकों की संख्या, दस गुना x प्लस वन और प्लस में x, यही ना था, तो x के जगह रख देते हैं दस गुना छह प्लस एक और गुना सॉरी प्लस में प्लस में छः, ये छः एक सात, दस सत्ते सत्तर, आप प्लस में छः यानी कि छिहत्तर आपकी संख्या प्राप्त होगी। समझ गए ना? तो देखो ऐसा नहीं है कि इसी से आप बनाओ, आप तीसरे चैप्टर में जो पढ़े हुए हो, थर्ड चैप्टर दो चार वाले रैखिक समीकरण युग्म जो पढ़े उसमें भी इकाई और दहाई पे आधारित क्वेश्चन थे, तो उस तरीके से भी बना सकते हो। एग्जाम में कोई भी तरीका चलेगा, ये थोड़े कहेगा कि आपको द्विघात समीकरण से ही बनाना है, है ना। तो ये द्विघात समीकरण से एक चर लेके बनाने का तरीका हुआ, आप दो चर एक्स और वाई लेके दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म पर भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई गलत नहीं कहेगा। Question number.